हाँ जी बच्चों, यूनिट टू कंज्यूमर बिहेवियर के हम chapter number two indifference curve पर हैं और इसमें अब हम क्वेश्चन नंबर टू डिस्कस करेंगे। इसका नाम है what is the meaning of indifference map. What is the meaning of indifference map. तो बच्चे ये आपका इंडिफरेंस कर्व से बना है, तो आपने अच्छे से पहले समझ लिया है what is the meaning of indifference curve, उसके बारे में आपने अच्छे से पढ़ा भी हमने इस, इसके फर्स्ट क्वेश्चन में, और उसके बारे में हमने अच्छे से समझ भी लिया है कि indifference curve show various combination of two goods, various combination of two goods which gives equal level of satisfaction. कि एक इंडिफरेंस कर्व पे टू गुड्स के बहुत सारे कॉम्बिनेशंस होते हैं और वो सारे के सारे कॉम्बिनेशन सेम सेटिस्फेक्शन लेवल को रिप्रेजेंट करते हैं। ये तो हमने पढ़ा है इंडिफरेंस कर्व में। अब हम यहां पर पढ़ने जा रहे हैं इंडिफरेंस मैप के इंडिफरेंस मैप किसे कहते हैं। तो बच्चे जो इंडिफरेंस कर्व आपने पढ़ा है, अगर उस इंडिफरेंस कर्व का एक ग्रुप आ जाए, मतलब कि more than one indifference curve हो, एक से ज्यादा इंडिफरेंस कर्व हो, ग्रुप ऑफ इंडिफरेंस कर्व हो, तो जब ग्रुप आ जाता है इंडिफरेंस कर्व का तो ये क्या होता है आपका, ये आपका इंडिफरेंस मैप होता हो जाता है। फिर ये तो इंडिफरेंस कर्व आपको अच्छे से पता होना चाहिए क्या हो, जो क्वेश्चन नंबर वन में हमने अच्छे से इसको समझ भी लिया है कि indifference curve show various combination of two goods, indifference curve show various combination of two goods which gives same satisfaction level. ये तो इंडिफरेंस कर्व था, और इसी कर्व का अगर ग्रुप आ जाए एक ही जगह पर, इसी ग्रुप अगर इसी कर्व का पूरा का पूरा मोर देन वन आपका ये कर्व मिले, तो इस सिचुएशन को हम क्या कहते हैं, इंडिफरेंस मैप। बहुत सिंपल वे में group of indifference curve is called indifference map. Indifference curve के ग्रुप को हम क्या कहते हैं, इंडिफरेंस मैप कहते हैं। जैसा अपने आप डायग्राम में देख रहे हो, ये गुड गुड्स आपका एक्स हो गया और ये गुड्स आपका वाई हो गया। एक इंडिफरेंस कर्व आपका बनाया, ये इंडिफरेंस कर्व वन है, इंडिफरेंस कर्व टू है और ये इंडिफरेंस कर्व थ्री है। तो ग्रुप ऑफ इंडिफरेंस कर्व है, या फिर आप कह सकते हैं more than one indifference curve है, तो इसी को हम क्या कहते हैं, इंडिफरेंस मैप कहेंगे। ये जो डायग्राम है इंडिफरेंस मैप का डायग्राम है। अब बच्चे आपको अच्छे से पता है कि एक इंडिफरेंस कर्व पे आप कहीं भी चले जाओ, एक इंडिफरेंस कर्व पे आप कहीं भी चले जाएं, फॉर एग्जांपल दिस, कोई सा भी कॉम्बिनेशन आपका हो, एक इंडिफरेंस कर्व पे कोई सा भी कॉम्बिनेशन आप ले लें, ये सारे के सारे कॉम्बिनेशन आपको क्या करेंगे, सेम सेटिस्फेक्शन लेवल को रिप्रेजेंट करता है। क्योंकि जैसे आप आगे एक कमोडिटी का कंजम्पशन करते हैं तो फिर दूसरे का कंजम्पशन कम हो जाता है इसमें, क्योंकि ये लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड है। तो अगर एक जगह सेटिस्फेक्शन लेवल बढ़ा दूसरे का कम भी हो जाता है, और उसके बाद नेक्स्ट टाइम लास्ट के कंपेरेटिवली में कम सेक्रीफाइस करते हैं। तो ये कर्व बताता है आगे आप बढ़ोगे तो दूसरा सेक्रीफाइस होगा और जितना आपने गेन करा उस हिसाब से सेक्रीफाइस होगा, इसलिए आगे बढ़ करके भी हमारा सेम सेटिस्फेक्शन लेवल रहता है। तो ये हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल क्या रहेगा, सेम। क्लियर है? तो एक इंडिफरेंस कर्व पे सेटिस्फेक्शन लेवल क्या रहता है बच्चे, कहीं भी चले जाओ किसी भी पॉइंट पर सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहता है। तो एक इंडिफरेंस कर्व पे सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहता है। लेकिन मैं अगर आईसी वन और आईसी टू को दो डिफरेंट डिफरेंट इंडिफरेंस कर्व को अगर मैं कंपेयर करूँ, दो अलग-अलग अगर मैं इंडिफरेंस कर्व को कंपेयर करता हूँ, फिर आप बताएँ कि यहाँ पर आपका किस तरीके से रहने वाला है सेटिस्फेक्शन लेवल। एक पे तो सेम रहेगा। फॉर एग्जांपल लेते हैं, ये पी पॉइंट है, मैं दो पॉइंट ले रहा हूँ, पी पॉइंट एक है, चलिए इसको पी पॉइंट है, एक पॉइंट पी है, दो अलग-अलग इंडिफरेंस कर्व पे सेटिस्फेक्शन लेवल को कंपेयर कर रहा हूँ। ये क्यू पॉइंट है, ठीक है, क्लियर है। और ये गुड्स वाई है और ये एक्स है और ये एक्स डैश है। तो मैं दो डिफरेंट डिफरेंट इंडिफरेंस कर्व पे सेटिस्फेक्शन लेवल को कंपेयर कर रहा हूँ। एक ही इंडिफरेंस कर्व पे सेटिस्फेक्शन लेवल को कंपेयर करने का तो कोई मतलब है नहीं, क्योंकि सारे सेटिस्फेक्शन लेवल क्या होते हैं, सेम होते हैं। बट हम दो डिफरेंट डिफरेंट इंडिफरेंस कर्व पे सेटिस्फेक्शन लेवल को कंपेयर कर रहे हैं। तो बच्चे दो डिफरेंट डिफरेंट हम, आ, इंडिफरेंस कर्व पे सेटिस्फेक्शन लेवल को हम यहाँ पर कंपेयर कर रहे हैं। तो यहाँ देखिए अगर आप, तो P पर दो कमोडिटी कंजम्पशन हो रहा है, Y देखिए OY और आपका जो है OP पर at the point of P OY का कंजम्पशन कर रहे हैं और X में हम किसका कंजम्पशन कर रहे हैं, OX का कंजम्पशन कर रहे हैं। क्लियर है बच्चे, समझ रहे हैं आप यहाँ पर? तो अगर आप at the point of P की अगर मैं बात करूँ, at the point of P की मैं बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पर दो सेटिस्फेक्शन लेवल है हमारे पास में। एक तो यहाँ पर हम जो है कंजम्पशन कर रहे हैं ओ वाई का और एक कंजम्पशन कर रहे हैं हम ओ एक्स का। और अगर मैं at the point of Q की बात करूँ, अगर मैं at the point of Q की बात करता हूं तो Q पे देखिएगा मैं दोनों बंडल, दोनों कमोडिटी का कितना का कंजम्पशन कर रहा हूं। ये तो मैं ओ वाई का कंजम्पशन कर रहा हूं और ये ओ एक्स वन का। और आपको पता है कि अगर P और Q पर अगर मैं कमोडिटी की बात कर रहा हूं तो आप देख पा रहे हैं कि ओ वाई का Y commodity उतने कंजम्पशन कर रहा हूं, लेकिन मैं X का कंजम्पशन P के कंपेरेटिवली ज्यादा कंजम्पशन कर रहा हूं। P पर X इतना कंजम्पशन कर रहा हूं तो Q पर मैं X इतना कंजम्पशन कर रहा हूं। तो Q point पर P point के कंपैरिजन में X का कंजम्पशन ज्यादा हो रहा है और Y, Y का तो सेम हो रहा है। तो आपको ये पता है कि OX1 is greater than OX। Clear है ये चीज? क्लियर है आपको कि OX1 जो कमोडिटी है वो OX से तो ज्यादा ही है, OX1 OX ज्यादा ही है। तो P point पे जितना Y और जितना मैं X का कंजम्पशन कर रहा हूं, Q point पर उतना ही Y और X उससे ज्यादा कंजम्पशन कर रहा हूं। तो आपका टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल का कंपैरिजन करें, अगर हम टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल का कंपैरिजन करें तो P point पे जितना मिलेगा X पर मुझे उससे ज्यादा मिलेगा। क्यों? क्योंकि उससे P point के कंपैरेटिवली ज्यादा कमोडिटी कंजम्पशन हो रहा है, क्योंकि Y तो सेम है बट X तो बढ़ गया, तो यहाँ पर टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल क्या हो जाएगा, इससे ज्यादा हो जाएगा क्योंकि इसके पास ज्यादा कमोडिटी है। क्लियर है? इसके पास में, इसके पास में अगर ओ वाई और ओ एक्स है तो इसके पास में ओ वाई ही है बट ओ एक्स वन है जो कि ओ एक्स से ग्रेटर है। तो यहां पर अगर आप बात करें Q point पर तो ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल आपको मिलेगा क्योंकि ज्यादा कमोडिटी का कंजम्पशन आप कर रहे हो। तो एक बात तो कंफर्म हो गई है कि आपका satisfaction level from IC two is greater than satisfaction level from IC one, मतलब कि इंडिफरेंस कर्व आईसी वन। अब आपको पता है यहां पर, यहां पर जो भी सेटिस्फेक्शन लेवल है सब पे सेम रहेगा और यहां पर जो भी सेटिस्फेक्शन लेवल है सब पे सेम रहेगा, और ये आपका इससे ज्यादा है तो हमेशा ही सब पे इक्वल ही है और यहां पे सब पे इक्वल है, तो आपका आईसी टू वन पे हर जगह चले जाएं आपका आईसी वन के कंपेरेटिवली में सेटिस्फेक्शन लेवल ज्यादा मिलेगा। क्लियर है बच्चे, समझ में आया आपको? तो आईसी वन पर सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहेगा, एक कर्व पे सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहता है, एक सिंगल कर्व पे सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रहता है, लेकिन एक कर्व से जब आप दूसरे कर्व पे जाते हैं, जब आप हायर कर्व पे जाते हैं, हायर इंडिफरेंस कर्व पे जाते हैं, तो वहां पर आपका कमोडिटी कंजम्पशन बढ़ जाता है, तो टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल भी आपका बढ़ जाता है। क्लियर है ये बात समझ में आई आपको? अगर हम इसको बात करें आगे, अगर आईसी थ्री के भी अगर आप बात करें तो इस तरीके से आपका आगे चल करके तो देखिएगा y उतना ही है और x आपका x2 हो गया। तो IC3 पर तो आ, आपका ये r पॉइंट है, क्लियर है। तो अगर आप IC3 को अगर देखें आप और देखें y क्या कंजम्पशन हो रहा है दिस, और x देखें दिस, तो अगर IC3 R पॉइंट पे देखें तो Q से ज्यादा कंजम्पशन हो रहा है, क्योंकि y तो OY कंजम्पशन हो रहा है, बट x आपका OX2 कंजम्पशन हो रहा है जो x1 से भी ज्यादा है। तो जितने हायर इंडिफरेंस कर्व पे जाओगे कमोडिटी कंजम्पशन उतना ही ज्यादा मिलता है, इसलिए सेटिस्फेक्शन लेवल उस पर उतना ज्यादा ही होता है। तो एक बात तो कंफर्म हो गई, higher indifference curve show higher satisfaction level. एक इंडिफरेंस कर्व पे रहेंगे कहीं भी चले जाओ तो सेम सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा, पर जैसे ही आप हायर इंडिफरेंस कर्व पे जाएँगे तो सेटिस्फेक्शन लेवल आपको हायर मिलेगा। ये बात क्लियर हो चुकी है। तो बच्चे हमारे पास में क्या था, इंडिफरेंस मैप। तो इंडिफरेंस मैप किसे कहते हैं? इंडिफरेंस कर्व तो पता है आपको। Indifference curve show various combination of two goods which gives एक, which gives same satisfaction level. ये तो इंडिफरेंस कर्व हो गया। And group of indifference curve, more than one indifference curve is called indifference map, जो अपने सामने आप देख रहे हैं। और इस इंडिफरेंस मैप में आपको एक चीज और क्लियर हुई है कि higher indifference curve show higher satisfaction level. Clear है? ओरिजिन से जितना ऊपर होगा उतना ही ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल को रिप्रेजेंट करेगा। इस बात को अपने माइंड में आप डाल लीजिए, आने वाले टॉपिक में भी इस कॉन्सेप्ट को हम यूज करेंगे। क्लियर है बच्चे? तो आपके आइए जरा देखते हैं क्या कहता है इंडिफरेंस मैप। बच्चे एक चीज को और समझना होगा आपको, जो कॉम्बिनेशन को है ना बंडल भी कहते हैं। बंडल, दो कमोडिटी का कॉम्बिनेशन मैं बोल रहा हूं इसको, बट कई बार थियोरी में इसको बंडल भी लिखा जाता है। तो कॉम्बिनेशन को बंडल वर्ड से सब्स्टिट्यूट किया गया है। क्लियर है? तो बंडल भी आपको मिलेगा, तो बंडल का मतलब कंफ्यूज नहीं होगा, कॉम्बिनेशन की ही बात हम यहां पर कर रहे हैं। क्लियर है बच्चे? तो यहां देखें आप क्या इसकी थ्योरी कहता है। थ्योरी कहता है indifference map refers to the family of indifference curve. Indifference map refers to the family of indifference curve that represents consumer preferences. Clear है? तो indifference map refers, indifference map refers to the family of indifference curve. ये family, group of indifference curve, family of indifference curve. तो indifference map refers to the family of indifference curve that represents consumer preferences over all the bundles of the two goods, जो कि, जो कि एक कंज्यूमर के प्रेफरेंसेस को रिप्रेजेंट करता है कि कौन सा बंडल वो लेगा।
अब आगे क्या कहता है यहाँ पर, डायग्राम आपको समझ में आ गया है। IC one represents the lowest satisfaction, सबसे कम इनमें से आईसी वन रिप्रेजेंट करेगा क्योंकि इसमें कंपेयर करें सबसे कम कमोडिटी कंजम्पशन आईसी वन पर हो रहा है। IC two show satisfaction more than that of IC one, IC one से ज्यादा आईसी टू पे करेगा, क्यों करेगा मैंने रीजन दे दिया है इसका। And highest level of satisfaction is by indifference curve IC three, IC three पर सबसे ज्यादा होगा। It must be noted that higher indifference curve show higher satisfaction level, higher indifference curve show, higher indifference curve show higher satisfaction level. Clear है बच्चे, समझ में आ गया? कोई डाउट अगर आपको है तो आप, अ, CALL करें सीधा। क्लियर है ना, समझ गए बच्चे? हाँ जी बच्चों, अब हम क्वेश्चन नंबर थ्री पे आ गए हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है explain the terms of marginal rate of substitution. इसको हम शॉर्ट में ये भी बोलते हैं एमआरएस। तो आइए इसको समझने के लिए हम एक शेड्यूल ले रहे हैं और इस शेड्यूल के हेल्प से हम एमआरएस को समझेंगे। तो बच्चे शेड्यूल में सबसे पहले आपके सामने है यहाँ पर combination of two goods, apple and banana. तो दो गुड्स के कॉम्बिनेशंस को लिया गया है। तो कॉम्बिनेशन का मतलब ये होता है कि जब एक सिंगल कमोडिटी ना हो करके उसके साथ में और भी कमोडिटी हो तो फिर वो कॉम्बिनेशन हो जाता है। तो बच्चे कॉम्बिनेशंस हम यू-, यहाँ पर कंजम्पशन करेंगे, ठीक है। और कॉम्बिनेशन का कंजम्पशन करने के लिए हमने कॉम्बिनेशन किस किस का लिया, एप्पल का लिया और बनाना का लिया, ठीक है। और यहाँ पर आप देखेंगे कॉम्बिनेशंस हमारे पास में पी कॉम्बिनेशंस में हमारे पास में एप्पल एक है और हमारे पास में बनाना फिफ्टीन है। और हमारा ये थ्योरी, हमारा ये कॉन्सेप्ट इस थ्योरी पे काम करेगा कि हमारे पास में जो अवेलेबल ज्यादा है, हमारे पास में जो अवेलेबल ज्यादा है उससे मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल कम होगा, उसकी इंपॉर्टेंस कम होगी। और जो चीज कम अवेलेबल है, जो स्केयर है, उसके इंपॉर्टेंस ज्यादा होगी, उससे मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल ज्यादा होगा। क्लियर है, समझ गए आपको? तो हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल इन चीजों पे डिपेंड करता है, या फिर किसी चीज की वैल्यू इन चीजों पे डिपेंड करती है कि वो कितनी अवेलेबल है। LIKE डायमंड एंड वाटर, देखिए वाटर ज्यादा अवेलेबल है तो सस्ता है और डायमंड जो है कम अवेलेबल है तो बहुत महँगा है। देखा जाए तो वाटर वैसे ज्यादा यूजफुल है और डायमंड इतना यूजफुल नहीं है, लेकिन फिर भी डायमंड ज्यादा महँगा इसलिए क्योंकि वो कम अवेलेबल है। तो इसी थ्योरी पे हम काम करेंगे, जो कम अवेलेबल है वो ज्यादा हमारे लिए उसकी इंपॉर्टेंस रहेगी, ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल देगा, और जो ज्यादा अवेलेबल है वो हमें कम सेटिस्फेक्शन लेवल देगा, ठीक है। अब यहाँ देखिए कॉम्बिनेशन पी की बात करें तो यहाँ पर एप्पल और बनाना दो गुड्स का हम कॉम्बिनेशन का कंजम्पशन कर रहे हैं। फर्स्ट कॉम्बिनेशन पी में एप्पल एक है और बनाना कितना है हमारे पास में फिफ्टीन है।
और हमें अपना सेटिस्फेक्शन लेवल को क्या करना है, सेम रखना है। तो अब हम अपने कॉम्बिनेशन में चेंजेस करेंगे। तो चेंजेस तो कर सकते हैं बट सेटिस्फेक्शन लेवल में चेंज नहीं होना चाहिए, ना ही तो वो गेन होना चाहिए और ना ही वो डिक्रीज होना चाहिए। सेटिस्फेक्शन लेवल हमारा पहले जितना ही बना रहना चाहिए, ये कंडीशन है। तो आप कॉम्बिनेशन क्यू पर अगर आ जाते हैं और एप्पल का एक और कंजम्पशन कर लेते हैं तो आपको पता है कि अब आपके पास में कमोडिटी ज्यादा हो जाएँगे, ज्यादा कमोडिटी कंजम्पशन हो जाएगा। क्लियर है? तो अब आपका टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल, मैं नेक्स्ट एप्पल की बात नहीं कर रहा, मैं टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल की बात कर रहा हूँ। तो टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल आपका ज्यादा हो जाएगा कॉम्बिनेशन पी के कंपेरेटिवली कॉम्बिनेशन क्यू पर। तो कॉम्बिनेशन को सेम रखने के लिए एक बात तो कंफर्म है कि आपको यहाँ पर बनाना को सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। अगर एक तरफ गेन करा तो आपको सेटिस्फेक्शन लेवल को पहले इतना रखना है, दूसरी तरफ सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, ये चीज तो कंफर्म है। तो आप यहाँ बनाना सेक्रीफाइस करोगे, लेकिन एक चीज का और आपको ध्यान रखना है कि आप एक एप्पल गेन करा तो क्या आप एक ही बनाना सेक्रीफाइस कर देने से जितना गेन करा उतना ही सेटिस्फेक्शन लेवल सेक्रीफाइस आपका हो जाएगा? नहीं, क्योंकि एप्पल आपके पास में कम था तो उससे मिलने वाला इंपॉर्टेंस ज्यादा रहेगा, बनाना आपके पास ज्यादा था तो एक बनाना से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल कम रहेगा। तो अगर एक एप्पल और एक बनाना के कंपैरिजन करोगे तो एक एप्पल से ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है। अगर आपने एक ही बनाना सेक्रीफाइस कर दिया तो जितना आएगा उससे कम जाएगा, ऑल ओवर आप गेन कर जाओगे। जबकि हमें अपना सेटिस्फेक्शन लेवल क्या रखना है, अपना सेटिस्फेक्शन लेवल हमें यहाँ पर सेम रखना है। तो अगर एक एप्पल आया तो जितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है मुझे उतना ही सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, जिससे कि सेटिस्फेक्शन लेवल हमारा क्या रहे, सेम रहे। तो बनाना एक तो कम सेटिस्फेक्शन लेवल देता है तो मुझे ज्यादा बनाना सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, जिससे एक एप्पल के बराबर का सेटिस्फेक्शन लेवल मैं सेक्रीफाइस कर पाऊँ। तो यहाँ पर इसलिए देख रहे हैं एक एप्पल गेन करा तो यहाँ पर मैंने एक बनाना सेक्रीफाइस ना कर करके फाइव बनाना सेक्रीफाइस करा एक एप्पल को कंपेयर करने के लिए। तो फाइव बनाना कोई जरूरी नहीं है, एक और फाइव पाँच, बस बताने की ये कोशिश कर रहा हूँ कि एक गेन कर रहे हो तो दूसरा उतना ही सेक्रीफाइस नहीं होगा, उससे ज्यादा सेक्रीफाइस होगा, बस ये बताने की कोशिश की जा रही है एक शेड्यूल्स के हेल्प से। तो यहाँ पर आपका फाइव बनाना सेक्रीफाइस कर दिया, तो जो आपका आपने एक पाने के लिए पाँच खोया, तो कितने पाने के लिए कितना खोया, पाने के लिए कितना खोया आपने, वो जो आपका सेक्रीफाइसिंग रेट है ना, इसी को हम एमआरएस बोलते हैं, मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन बोलते हैं। इसी को हम क्या बोलते हैं, मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन। पाने के लिए कितना खोया, ए मतलब एक इस कम्युनिटी को पाने के लिए दूसरा कितना सेक्रीफाइस कर रहे हो, इसको मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन भी कहते हैं, मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन ही कहते हैं एमआरएस। क्लियर है? तो कितना आपने जो सबसे पहले, क्योंकि सेक्रीफाइसिंग रेट एमआरएस होता है, जो सेक्रीफाइस कर रहे हो सिर्फ वो एमआरएस होता है। तो एमआरएस में सेक्रीफाइस क्या कर दिया, फाइव, और गेन कितना करा? एक। तो ये जो आप देख रहे हैं ना, ये ये आपका एमआरएस है। नेक्स्ट टाइम अगर आप देखोगे तो आप यहाँ पर एक और एप्पल का कंजम्पशन आप नेक्स्ट टाइम आप यहाँ पर करेंगे। तो अब आप सोचेंगे एक और एप्पल का कंजम्पशन करा है तो सेटिस्फेक्शन लेवल गेन हो गया है और हमें अपने सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखने के लिए दूसरी तरफ सेक्रीफाइस भी करना पड़ेगा। बिल्कुल सही, करना पड़ेगा। तो पहले पाँच सेक्रीफाइस करा तो अभी भी पाँच सेक्रीफाइस कर देते हैं। नहीं, अब आप पाँच सेक्रीफाइस नहीं करेंगे, क्योंकि आप देखिए इस चीज का कि एप्पल का कंजम्पशन कंटिन्यूसली चल रहा है ना। एप्पल का कंजम्पशन क्या चल रहा है? एप्पल का कंजम्पशन कंटिन्यूसली चल रहा है या नहीं चल रहा है? आपके एप्पल का कंजम्पशन कंटिन्यूसली चल रहा है। और आपको यह भी पता होना चाहिए कि किसी भी कमोडिटी का कंजम्पशन हम कंटिन्यूसली करते हैं तो because of law of diminishing marginal utility next unit से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल लास्ट यूनिट के कंपैरेटिवली कम होता है, क्योंकि हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल हमारी नीड्स पे डिपेंड करता है। हमें अगर ज्यादा नीड्स है तो हम उसको ज्यादा एंजॉय करते हैं, अगर हमें कम नीड्स है तो हम कम एंजॉय करते हैं। बहुत तेज प्यास लग रही है तो पानी हमें बहुत अच्छा लगता है, प्यास कम लग रही है तो पानी हमें अच्छा उतना नहीं लगता है। तो हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल हमारे नीड्स पे डिपेंड करता है। और जैसे ही आप एक कंजम्पशन करके दूसरे की तरफ जाते हो, दूसरे से आप तीसरे की तरफ जाते हो, तो आपके नीड्स फुलफिल हो जाती है, अब आपके नीड्स कम रहती है, तो सेटिस्फेक्शन लेवल भी आपको अब कम मिलेगा। इसलिए कहते हैं कि कंटिन्यूसली किसी का भी कंजम्पशन करते चले जाओगे, नेक्स्ट से मिलेगा आपको जो सेटिस्फेक्शन लेवल है वो लास्ट से कंपेरेटिवली कम मिलेगा। इसको कहते हैं law of diminishing marginal utility. तो अब आपका नेक्स्ट एप्पल का जो आप कंजम्पशन कर रहे हैं, कॉम्बिनेशन आर पे मैं आ चुका हूं, तो यहां पर क्या ये थर्ड एप्पल आपको उतना ही सेटिस्फाइड करेगा? सेकंड जितना नहीं, उससे कम करेगा। तो आपको सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखना है तो आपको ये हिसाब तो रखना ही पड़ेगा, आया कितना है वो देखना पड़ेगा। अगर जिस हिसाब से आया उस हिसाब से सेक्रीफाइस करोगे। अगर आया अब पहले से कम है because of law of diminishing marginal utility, तो जाएगा भी पहले जितना नहीं, पहले से कम। इसलिए अब सेक्रीफाइस में पाँच ना कर करके सेक्रीफाइस मैंने क्या करा, चार करा। ये बात क्लियर है? तो अब सेक्रीफाइसिंग रेट क्या है, चार, तो ये हमारा एमआरएस है। नेक्स्ट देखिए बच्चे, हमारे पास में एस कॉम्बिनेशन, कॉम्बिनेशन क्या हमारे पास में एस हो गया, और यहां पर एप्पल क्या हमारे पास में चार, एक और एप्पल बढ़ा लिया। तो आपको पता है because of law of diminishing margin utility fourth apple से और कम मजा आएगा। और सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखने के लिए हमें हिसाब रखना है, आया कितना जाएगा भी उतना। तो पहले से कम आया तो पहले से कम जाएगा। सेक्रीफाइस भी मैंने तीन करा है। अब उसके बाद एक और आया तो वो और आपको कम सेटिस्फाइड करेगा because of law of diminishing margin utility. तो सेक्रीफाइस भी क्या करा हमने यहाँ पर, दो करा। तो सेक्रीफाइसिंग रेट आप देख रहे हैं, इस सेक्रीफाइसिंग रेट को एमआरएस कहते हैं। एक को गेन करते हैं तो सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखने के लिए दूसरा जो हम सेक्रीफाइस करते हैं उस सेक्रीफाइसिंग के रेट को एमआरएस कहते हैं। और एमआरएस की एक और खास बात है कि एमआरएस क्या है, डिमिनिशिंग नेचर का है। पहले पाँच, फिर उसके बाद चार, फिर तीन और फिर आपने दो। क्लियर है?
समझ में आया आपको? तो एमआरएस कैसा है हमारा? एमआरएस हमारा डिमिनिशिंग नेचर का है। ये चीज क्लियर हुई आपको या इस पे कोई डाउट है? तो हमेशा ध्यान रखिएगा एमआरएस डिमिनिशिंग नेचर का मतलब नेक्स्ट टाइम पहले से कम सेक्रीफाइस करेगा, क्योंकि because of law of diminishing marginal utility पहले से कम वो गेन भी कर रहा है। तो एमआरएस सेक्रीफाइसिंग रेट को कहते हैं और इसका नेचर डिमिनिशिंग होता है। क्यों? Law of diminishing marginal utility की वजह से सेटिस्फेक्शन लेवल को सेम रखना है, तो अगर आएगा कम तो जाएगा भी फिर कम। क्लियर है बच्चे? बात करते हैं इसके हम डायग्राम की। तो डायग्राम की जब अगर हम इसकी बात कर रहे हैं, देखिए बच्चे, अगर हम यहाँ पर, अ, बात कर रहे हैं डायग्राम की, तो डायग्राम में अगर आप देखते हैं तो सबसे पहले आपके पास में वाई एक्सिस है, ओ एक्सिस है और ओरिजिन है। ठीक है, क्लियर है? आपके पास में ये ओरिजिन है। अब जितना आप एक्स पे जाएँगे उतना बढ़ेगा, वाई पे जितना जाएँगे उतना बढ़ेगा। तो पहले आप देखिए स्टार्टिंग में एक्स आपके पास में ये था और आपके पास में वाई ये है। मैं इसको जरा है लिख देता हूँ, एक्स या फिर X one and commodity Y, या फिर आप कमोडिटी गुड्स ए का नाम दे दो इसको, कोई दिक्कत नहीं, गुड्स बी का नाम दे दो इसको। ठीक है, तो हमारे पास में ए वन इतना है, तो बी वन हमारे पास में इतना है। नेक्स्ट टाइम मैंने एक और एप्पल बढ़ाया, ए टू, एप्पल टू, तो बनाना अब हमारे पास पे नेक्स्ट टाइम सेक्रीफाइस कर दिया हमने इस एप्पल पे, बनाना हम ये टच करते कर पे आओ, बनाना ये सेक्रीफाइस कर रहे हैं। तो जो ये सेक्रीफाइस किया ना आपने एक गेन करने के लिए, एक गेन करने के लिए यहाँ पर आ गए हो, ये सेक्रीफाइस वन आपका। तो जो ये सेक्रीफाइस आपका हुआ है नीचे आगे बनाना पे, इसी को हम क्या बोलते हैं, एमआरएस बोलते हैं। नेक्स्ट टाइम फिर देख लो, एक और एप्पल गेन करा, अब आप यहाँ पर आ गए, फिर से सेक्रीफाइस करा आपने ये, तो ये क्या है आपका एमआरएस। और आप एमआरएस देख रहे हो, पहले इतना सेक्रीफाइस करा तो अब इतना, पहले से कम करा, तो ये डिमिनिशिंग नेचर का होता है। क्लियर है बच्चे? तो ये एमआरएस का डायग्राम था। और क्या है, एमआरएस ए बी का एक स्ट्रक्चर भी है, एमआरएस ए बी क्या कहता है, units of banana, units of banana willing to sacrifice, willing to sacrifice upon units of apple willing to gain, units of apple willing to गेन। ये इसका एक फार्मूला हो गया। Units of banana willing to sacrifice, for example this, यहां पे कितने बनाना आप सेक्रीफाइस करने की सोच रहे हैं? चार हैं, पांच। और कितने एप्पल को गेन करने के लिए? एक। तो सेक्रीफाइसिंग रेट क्या है यहां पर? फाइव। तो ये क्या है फाइव आपका? ये फाइव आपका एमआरएस हुआ। क्लियर है बच्चे, समझ में आया आपको? यहां पर आप देखें तो कितने बनाना सेक्रीफाइस करना चाहते हैं आप? चार। और कितने एप्पल? एक। तो चार आपका क्या हुआ? एमआरएस हो गया। क्लियर है बच्चे, समझ में आया आपको? तो एमआरएस का ये स्ट्रक्चर है, ऑब्जेक्टिव में वन मार्क्स में आपसे ये पूछ सकता है। तो आपको एमआरएस के बारे में अच्छे से क्लियर हो चुका है कि एमआरएस हम किसे कहते हैं। क्लियर है बच्चे? एमआरएस पे कोई डाउट है तो उसको आप प्लीज पूछें। एमआरएस पे कोई डाउट है आपका तो उसको आप प्लीज पूछेंगे। क्लियर है बच्चे? तो एमआरएस के बारे में अच्छे से आपको क्लियर कर दिया एक शेड्यूल की हेल्प से और एक डायग्राम की हेल्प से, और इसका स्ट्रक्चर क्या होता है ये भी आपने अच्छे से देख लिया है। क्लियर है बच्चे? तो जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन था ना इंडिफरेंस कर्व, वही अपने आप में कंप्लीट था, बट उसी को आगे डिटेल में लेकर के जाएंगे हम इस तरीके से क्वेश्चन वाइज क्या आपका यही फाइव मार्क्स में आ जाएगा। तो अटेम्प्ट कैसे करना है फिर इसको, तो वो तरीका भी देखना होगा, शेड्यूल बनाना है, डायग्राम बनाना है, थ्योरी भी लिखनी है। क्लियर है? हाँ जी बच्चों, तो हम अपने question explain the terms of marginal rate of substitution MRS के थ्योरी पर आ गए हैं, थ्योरी सेशन पर आ गए हैं। तो अभी तक हमने अपने शेड्यूल में और डायग्राम से यही समझा कि अगर एक कमोडिटी का कंजम्पशन हम बढ़ा देते हैं और अपने सेटिस्फेक्शन लेवल को हमें सेम रखना है तो हमें फिर दूसरे कमोडिटी के कंजम्पशन को कम करना होगा। क्लियर है? दूसरी बात हमने ये भी ध्यान रखा कि हम एक तरफ जितने यूनिट गेन कर रहे हैं दूसरी तरफ हमें उतनी ही यूनिट सेक्रीफाइस नहीं करनी है, क्योंकि जो हमारे पास में कम अवेलेबल है उससे सेटिस्फेक्शन लेवल ज्यादा मिलता है और जो ज्यादा अवेलेबल है उससे कम मिलता है। तो यहां पर अगर मैंने एक यूनिट को गेन करा तो वहां पर इसके इक्वल ही मुझे सेक्रीफाइस करना होगा, तो वहां पर ज्यादा यूनिट को सेक्रीफाइस मैंने करा। और इस तरीके से आगे भी हमने जब एक यूनिट कंजम्पशन करा तो because of law of diminishing marginal utility की वजह से नेक्स्ट टाइम पे कम सेटिस्फेक्शन लेवल मिला। और सेटिस्फेक्शन लेवल सेम रखने के लिए हमें ये हिसाब किताब रखना पड़ेगा, जितना आएगा उतना ही जाएगा, जब आया कम तो जाएगा भी कम, तो पहले से कम सेक्रीफाइस करेंगे। और ये सेक्रीफाइसिंग रेट को हम एमआरएस कहते हैं और ये डिमिनिशिंग नेचर का होता है। ये हमने अभी तक शेड्यूल से डायग्राम समझा। इसी चीज को, सेम चीज को थ्योरी में पढ़ लेते हैं अब हम। Explain the terms of marginal rate of substitution MRS. MRS refers to the rate, MRS refers to the rate At which the commodities can be substitute with each other. क्या है? MRS refers to the rate at which the commodities can be substitute with each other so that the satisfaction of the consumer remains the same. तो MRS क्या है? MRS कह रहा है MRS refers to the rate of which commodity can be substitute with each other, एक दूसरे से सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं, so that जिससे कि that total satisfaction level of the consumer remains same, जिससे कि कंज्यूमर का टोटल सेटिस्फेक्शन लेवल क्या बना रहे हैं, सेम बना रहे हैं। फॉर एग्जांपल, या फिर कह सकते हैं in the example of apples A and bananas B, clear है? MRS of apple for B will be number of units of B that the consumer is willing to sacrifice. Consumer is willing to sacrifice for an additional unit of apple. एक additional unit apple के लिए consumer कितना sacrifice करना चाह रहा है, so as to maintain the same level of satisfaction level. MRS equals to change in banana divided by change in apple. और इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं MRS को, ये ऑब्जेक्टिव में आ जाते हैं ऑप्शंस में, MRS को ऐसे भी लिख सकते हैं कि बनाना में कितना चेंज हुआ विद रिस्पेक्ट टू एप्पल में चेंज के, या फिर MRS को ऐसे लिख सकते हैं unit of bananas B willing to sacrifice, numerator में जो सेक्रीफाइस कर रहे हैं वो units of apple willing to gain. तो बच्चे उसी को बड़ी हमने सिंपल वे में एक थ्योरी में हमने इस चीज को एक्सप्रेस कर दिया है। क्लियर है बच्चे? तो ये आपका MRS का पूरा का पूरा अगर आपका 5 मार्क्स में आ जाए तो कैसे अटेम्प्ट करना है, इसमें आपको टेबल बनाना है, डायग्राम बनाना है और आपको थ्योरी लिखनी है। क्लियर है बच्चे? तो जो आपको ई बुक है उस पर आपको इसके पीडीएफ मिल जाएँगे, उसमें सही तरीके से मैंने डिजाइन कर करके कि कितना कंटेंट लिखना है, कैसे नहीं लिखना और कौन सी लाइनें आनी है नहीं आनी है, वो सब मैंने कर, कर, कर करके आपको टाइप कर करके अवेलेबल करवाया हुआ है, तो आपको उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी।